सोचिए social media का दम और बहुजन समाज की जागरूकता। आज तक चैनल का मनुवादी एंकर, जातिवादी एंकर सुधीर चौधरी, जो किसानों के खिलाफ था, जो दलितों के खिलाफ है, पिछड़ों के खिलाफ है, जो दिन रात इस देश के अल्पसंख्यक समाज के बारे में जहर बोता है, वो सिख समाज को खालिस्तान से जोड़ देता है, वो मुस्लिम समाज को आतंकवाद से जोड़ता है, वो दलित पिछड़े आदिवासियों के आरक्षण का विरोधी है, जिसने आदिवासी समाज का अपमान कर दिया, अब वो माफी मांग रहा है। सोचिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो पूरा बेनिफिट अपने आप को, जो महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो आदिवासी समाज से आती हैं, उनको राष्ट्रपति बनाकर जो लीड ले रहा था, सुधीर चौधरी ने उस पर पानी फेर दिया है। और इस देश का हर एक आदिवासी नाराज है, एस सी एस टी एक्ट में मुकदमा भी दर्ज हुआ है और सुधीर चौधरी अब माफी मांग रहा है। लेकिन झारखंड के नए मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने जो ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि दुनिया में फराओ और मेसोपोटामिया की सभ्यता मिट गई, लेकिन हम प्रकृति पूजक हैं, हमें हर परिस्थिति से लड़ने का जज्बा है और इसीलिए हम जिंदा हैं। हम जिंदा सभ्यता हैं, सबसे पुरानी जिंदा सभ्यता हैं, और क्योंकि हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, हम प्रकृति के साथ हैं। ये करारा जवाब दिया है चंपई सोरेन ने। मैं फिर कह रहा हूं, चंपई सोरेन फूले, पेरियार, अंबेडकर, जयपाल मुंडा, सिद्धू कान्हो, तिलका मांझी, भगवान बिरसा मुंडा की वारिस हैं और वो सोशल जस्टिस, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, प्रकृति पूजा, सरना कोड को भी समझते हैं और वो करारा जवाब दे रहे हैं। तो सोचिए, सुधीर चौधरी माफी मांग रहा है, हुल जोहार लिख रहा है। मैं इस देश के बहुजनों से अपील करता हूं, इस देश के आदिवासी नहीं, इस देश के जो हम बहुजन हैं, जो हम मूल निवासी लोग हैं, कि ऐसे लोगों को सबक सिखाना जरूरी है। और इसका एक ही तरीका है, इसके चैनल का बायकॉट कीजिए। ये देश की जो मनुवादी मीडिया है, जातिवादी मीडिया है, जहां आदिवासी, दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक समाज के लोग नहीं हैं, न के बराबर है, और खासकर आदिवासी, दलित और पिछड़े तो बिल्कुल नहीं है, वहां आ इनको हुल जो ये, ये लिखता है जय जोहार। ये, ये आदमी बहुत बड़ा ड्रामेबाज है, नौटंकीबाज है। ये स, इन लोगों, सोचिए, मैं फिर कह रहा हूं, ये आपके सोचिए ये क्या कह रहा था हेमंत सोरेन के बारे में, सोचिए ये आपके बारे में ऐसे ही सोचता है। इन लोगों को बायकॉट कीजिए तब तक जब तक बहुजन समाज का एंकर ना हो, पत्रकार ना हो और आपका अपना मीडिया हाउस ना हो। इसलिए मैं कह रहा हूं social media ही bahujan media है और social media के दम की वजह से ये माफी मांग रहा है। इसने एक ढड्ढर लिखा है, माफी मांग रहा है, विनम्र संदेश लिख रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, जब तक बहुजन समाज के लोग, अल्पसंख्यक समाज के लोग, इस देश में सिखों का आंदोलन चल रहा था, इन लोगों ने सिखों का नरसंहार कराया इस देश में। इसी देश की मनुवादी जातिवादी मीडिया ने इंदिरा गांधी की हत्या के बाद सिखों का नरसंहार कराया, जबकि हत्यारा को फांसी होनी चाहिए। कौन उसके पक्ष में कराया? लेकिन उसके लिए पूरे सिख समाज को इन लोगों ने सिख नरसंहार हुआ। रोज ये लोग जाति के नाम पर दलित पिछड़े आदिवासियों का हक खा रहा है। ये लोग क्रिमिनल से भी बड़ा क्रिमिनल है। ये टीवी और अखबार जब तक इस देश के 90-95% लोग, आदिवासी समाज के लोग, सिख समाज के लोग, मुस्लिम समाज के लोग, पिछड़े समाज के लोग, बैकवर्ड, दलित पिछड़े, चाहे आपका कोई भी धर्म हो, अगर आप S C S T O B C हैं, आप अल्पसंख्यक हैं, तो इन लोगों का बहिष्कार कीजिए। ये लोग आपके संवैधानिक अधिकार के खिलाफ हैं, ये लोग संविधान के खिलाफ हैं, ये लोग इस देश के 90-95% लोगों के अधिकार के खिलाफ हैं। ये लोग सिर्फ मनुवाद के पक्षधर हैं, जातिवाद के पक्षधर हैं, और ये सत्ताधारी के, और वो भी सत्ता तब जब आरएसएस की सत्ता हो, बीजेपी की सत्ता हो, सवर्णों की सत्ता हो, तब तक ये लोग, नहीं तो ये लोग सिख समाज के, दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यकों के खिलाफ हैं। और इनका एक ही तरीका है, बायकॉट कीजिए, इनका चैनल ही मत देखिए, तब जाकर इनको अकल आएगी और तब भी नहीं सुधरेंगे ये। मैं इसलिए कह रहा हूं, इस देश के मनुवादियों को सबक सिखाने का यही तरीका है, और वो सबक बहुजन समाज के लोग सिखा रहा है। सोचिए, ये आदमी कह रहा था कि हेमंत सोरेन जहाज से चलते हैं, वो बड़े घर में रहते हैं, प्रधानमंत्री क्या बैलगाड़ी से चलते हैं, बाकी मुख्यमंत्री क्या ठेला गाड़ी से चलते हैं, या उनके यहां पुष्पक विमान है? क्या कहा जाए इन लोगों का। सोचिए, असम के मुख्यमंत्री पर आरोप लगा था कि वो चार्टर प्लेन को बीजेपी के काम में और शादी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके खिलाफ ये नहीं बोलेगा क्योंकि वो बीजेपी का मुख्यमंत्री है और उसके बाद वो जनरल कैटेगरी से है, ब्राह्मण समाज का मुख्यमंत्री, इसलिए नहीं बोलेगा। सुधीर चौधरी इनकी तनख्वाह पे करो ना शो, डॉक्टर मेदुसा ने सवाल पूछा है, जो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल खबरें हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं सोशल जस्टिस के लोगों को। और ये देखिए, विज्ञान जीत गया, अंततः बाबा जी इलाज कराने के लिए अस्पताल पहुंच गए। सोचिए, तेजस्वी यादव ने क्या कहा था कि आप बीमार पड़ेंगे तो कहाँ जाएंगे, अस्पताल ना। ये भद्राचार्य कहाँ गया? ये वही भद्राचार्य है, इनकी आलोचना क्यों हो रही है? क्योंकि ये मुलायम सिंह यादव और मान्यवर कांशीराम साहब के मरने पर खुशी मनाते हैं। ये वही शख्स है जो इस देश के दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यकों, इस देश के तमाम S C, S T, O B C के संवैधानिक अधिकार के खिलाफ है। और सोचिए, ये आदमी अब अस्पताल में है। आप सोचिए, आपको बेवकूफ बना, आपको अस्पताल की जरूरत है। सोचिए, ये, ये आज साबित हो गया है। तो सोचिए, ये अमीश देवगन क्या कह रहा था कि जो मंदिर जाएगा उसको अस्पताल जाना ही नहीं पड़ेगा। ये और चेयर पर कहा है उसने। मनीष देवगन ब्राह्मण समाज से आते हैं, वो अपने समाज के धार्मिक पेशा के पक्ष में है, मुझे कुछ नहीं कहना है, लेकिन मैं इस देश के तमाम लोगों से कहना चाहता हूं, क्या सचमुच आपको अस्पताल नहीं चाहिए?
सोचिए किस तरह से इन लोगों ने इस देश को अंधविश्वास और कर्मकांड में धकेल रखा है, और वो भी धर्म के नाम पर, जबकि धर्म इनका धंधा है। ये व्यापारी है, ये इस देश के भद्राचार के बारे में कह रहा हूं मैं, ये इस देश का, ये, ये दलित पिछड़े आदिवासियों के खिलाफ है। और मिस्र के फराव से लेकर मेसोपोटामिया तक दुनिया की कई सभ्यताएं खत्म हो गई, लेकिन हम बचे हुए हैं क्योंकि हम प्रकृति पूजक हैं और हम हर मुसीबत से जूझने का जज्बा रखते हैं। हम दुनिया की सबसे पुरानी जीवित सभ्यता से हैं जिसने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। आदिवासी होने पर गर्व है। ये करारा जवाब दिया है चंपई सोरेन ने, जो मुख्यमंत्री हैं। तो इन मनुवादियों से सावधान रहिए और बीमार हैं शीघ्र स्वस्थ हों। बाकी तेजस्वी जी ने सही कहा था, बीमार पड़ने पर अस्पताल ही जाएंगे, मंदिर नहीं। अशोक कुमार पांडे ने ये ट्वीट किया है, कीजिए इन पर केस। तो सोचिए, दूध का दूध और पानी के social media की ताकत है कि तमाम मनुवादियों को, जातिवादियों को करारा जवाब मिल रहा है। rambhadracharya के तकिए का रंग भगवा, rambhadracharya के गद्दे का रंग भगवा, rambhadracharya की कंबल का रंग भगवा, मतलब महाराज किसी अन्य रंग का उपयोग नहीं करते। तो महाराज की चढ़ाई जा रही ड्रिप में भी भगवा रंग मिक्स करना है। ये भगवा रंग का तामझाम सिर्फ शरीर के बाहर का ही पाखंड है। तो ये मुकेश मोहन ने ट्वीट किया। सोचिए किस तरह से इन लोगों ने धर्म को social media पर डाल, सोचिए इन लोगों ने धर्म की आलोचना, अ, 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 इनको कहेंगे धर्म पाखंड की आलोचना है ये। मोदी सरकार ने चीन से करीब उनहत्तर, उनहत्तर, छह हजार नौ सौ करोड़ का यूरिया आयात किया 2023 में। ये कह रहे थे मेड इन इंडिया बनाएंगे। सोचिए social media ना होता तो आपको ये जान, हम दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता से हैं, हम दुनिया के, सोचिए डॉक्टर जितेंद्र मीना ने तो आज social media पर चंपई सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं झारखंड के, उन्होंने जो ट्वीट किया है वो सुधीर चौधरी को करारा जवाब। वो परम चाटुकार मूर्ख देवगन कह रहा था जो राम मंदिर जाएगा उसे अस्पताल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर बै-, राम मंदिर में बैठे रहने वाले rambhadracharya ji को अस्पताल क्यों जाना पड़ा? अस्पताल क्यों पहुंचे rambhadracharya ji सीने में गंभीर शिकायत होने पर? अमीश देवगन वाले के किसी के साथ मंदिर पहुंच जाते, अस्पताल की तो जरूरत ही नहीं पड़ती। सोचिए इस देश के किस तरह से दलित, पिछड़े, आदिवासी, गरीबों को धर्म के नाम पर ये लोग लाचार और बेबस रख रहे हैं। एस सी एस टी एक्ट की जरूरत है। मथुरा में दलित बस्ती जलाने वाले 15 सवर्ण आरोपियों को उम्र कैद। 23 साल पहले पंचायती भूखंड पर कब्जे को लेकर सवर्ण और अनुसूचित जाति के बीच हुआ था संघर्ष। अनुसूचित जाति की बस्ती जलाने में 15 दोषियों को आजीवन कारावास। मथुरा के गांव दतिया की घटना है। सुधीर चौधरी पर भी एस सी एस टी एक्ट लगा है और बाकायदा उन्होंने गिरफ्तारी होनी चाहिए। सोचिए मुसलमानों को तो प्रताड़ित किया ही जाता था, अब दलित को भी प्रताड़ित करने लगे। कितना सोचिए। Rama, Ramraj class 12 Dalit student was brutally assaulted and forced to chant Jai Shri Ram. Hindutva mob incident happening in, uh, uh, Humnabad taluk of Kulbar-, Kalubar-, Kalaburagi.
सोचिए, हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं किस तरह से धर्म के नाम पर इंसान को मारा जा रहा है। तो एक तथाकथित बड़े चैनल के तथाकथित एंकर द्वारा एक अति सम्माननीय लोकप्रिय आदिवासी नेता के लिए अपमानजनक बात कहे जाने पर उस चैनल का प्रबंधन यदि उस एंकर पर एफआईआर होने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं करता है तो ये समझना चाहिए कि आदिवासियों के इस अपमान में उनकी नीति और सहमति भी शामिल है। कानून तो अपना काम करेगा, लेकिन चैनल भी तो कोई नैतिक। सोचिए, अखिलेशयादव ने भी कल ट्वीट किया था। सवाल है कि ये दलित पिछड़े आदिवासी नेता आप समझने लगे हैं और ये समझना बहुत जरूरी है। इसलिए मैं कह रहा हूं सोशल मीडिया ही सच्ची मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और लगातार सोशल मीडिया पर वो तमाम बड़ी खबरें जो है मैं शेयर कर रहा हूं और ये वो खबरें हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और सोचिए किस तरह से एक आदिवासी को, rambhadracharya को सबसे ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है, अमिशदेवगन को ट्रोल किया जा रहा है। सोचिए इन लोगों के पास कितने पैसे हैं, कितना संसाधन है, धर्म से इन्होंने कितना पैसा कमाया है कि ये तुरंत बीमार होने पर फाइव स्टार होटल में, हॉस्पिटल में चले जाते हैं। फाइव स्टार हॉस्पिटल जो होटल जैसा है, लेकिन आप आपके पैसे से, आपके चढ़ावे से। सवाल है कि जब चढ़ावे की मिठाई भक्तों में बढ़ सकती है तो चढ़ावे का पैसा, चढ़ावे का सोना, चढ़ावे का चांदी क्यों नहीं बढ़ सकता है? और उसी पैसे से इनका इलाज हो जाता है। इनके पास मंदिर भी है, अस्पताल भी है, आपके पास क्या है? किसी ने ठीक कहा है, जो आपको आपका सब कुछ छीन लेता है वो आपको सिर्फ धर्म देता है। तो ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है और सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है। सुधीर चौधरी को आखिरकार माफी मांगना ही पड़ा और ये सोशल मीडिया की जीत है, ये बहुजन समाज की जीत है। और मैं इसीलिए कह रहा हूं, बहुजन समाज अगर सोशल मीडिया ना होता तो इन मनुवादी जातिवादी पत्रकारों की पोल न खुलती, इन सत्ता के चापलूसों की पोल न खुलती। मैं फिर कह रहा हूं, सोशल मीडिया लोगों को जागरूक कर रहा है, लोग धीरे-धीरे जागरूक हो रहे हैं और वो अपने संवैधानिक अधिकारों को समझ रहे हैं। इस देश के संविधान आपको आपके धार्मिक आज़ादी का अधिकार देता है, आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं, लेकिन सरकार का काम धर्म चलाना नहीं था। सरकार का काम स्कूल, अस्पताल, पढ़ाई, इस देश की सुरक्षा, इस देश के सेना की सशक्तिकरण, विज्ञान, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय, विज्ञान को अपनाना था। लेकिन सोचिए, आपको वोट के लिए धर्म की अफीम चटाया जा रहा है। जो भी धर्म के नाम पर आपसे वोट मांगे, जाति के नाम पर आपसे वोट मांगे, उसे सावधान हो जाइए। संवैधानिक अधिकारों के लिए वोट दीजिए। स्कूल, अस्पताल, कॉलेज, पढ़ाई लिखाई, दवाई, सेना की सुरक्षा, देश की सुरक्षा, नौकरी, मजबूत मुल्क, और यही है बाबा साहब के संविधान का कोर। और इस देश में जो आपके संवैधानिक अधिकारों की रक्षा न करे, चाहे वो धर्म की रक्षा हो, चाहे वो नौकरी की रक्षा हो, चाहे घर की रक्षा हो, चाहे पढ़ाई की रक्षा हो, चाहे दवाई की रक्षा हो, चाहे इलाज की रक्षा हो, जो भारतीय संविधान के हिसाब से न चले उसके खिलाफ जाइए।
मैं फिर कह रहा हूं, अंधविश्वास भारत के संविधान में है कि सत्ता में बैठे हुए लोग धार्मिक अंधविश्वास नहीं फैला सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, जो सरकारें आपको रोटी नहीं दे सकती हैं, इलाज नहीं दे सकता है, पढ़ाई नहीं दे सकता है, नौकरी नहीं दे सकता है, वो आपको धर्म का झुंझुना पकड़ाएगा। सावधान रहिए, सचेत रहिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।